नमस्कार दोस्तों, इजराइल ने एक बार फिर से सीरिया के ऊपर अटैक कर दिया है। सीरिया के पहले अलेप्पो शहर के ऊपर कई सारी एयर स्ट्राइक्स की थी। मैंने आपको उसमें बताया था कि ये एयर स्ट्राइक्स क्यों करी गई हैं, क्योंकि वहां पर बड़ी मात्रा में हिजबुल्लाह के जो मिलिटेंट्स हैं वो रहते हैं, ऐसा इसराइल को इंटेल मिली थी, इसीलिए उसने सीरिया के ऊपर अटैक कर दिया है। अब देखो, मैंने आपको बताया था कि ईरान की जो मिलिशियाज हैं वो कई सारी जगह पर मौजूद हैं, सीरिया के अंदर में है, इराक के अंदर में है और लेबनान के अंदर में है, यमन के अंदर में है। तो ईरान जो है इन मिलिशियाज के थ्रू हमेशा से लड़ाई लड़ते आया है, ईरान कभी डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुआ है, ये सारी चीज़ें आपको पता है। इस बार जब इसराइल ने एयर स्ट्राइक करी है तो खास बात यह है कि इस बार इसराइल ने डमास्कस शहर को, सीरिया के डमास्कस शहर को अपना निशाना बनाया और ये एयर स्ट्राइक मंडे को करी गई है, मंडे की रात को करी गई है। लेकिन इस एयर स्ट्राइक में कहा यह जा रहा है कि इस बार इसमें खास बात यह है कि ये अटैक सीरिया में किया गया है, लेकिन इसमें टारगेट सीरियंस नहीं थे या सीरिया की गवर्नमेंट नहीं थी, इसमें टारगेट ईरान था। ईरान की जो एम्बेसी है ये पूरा अटैक उसके ऊपर कंडक्ट किया गया है। अब ईरान की एम्बेसी से दुश्मनी क्या है इसराइल को, ईरान पर क्यों अटैक किया? क्योंकि इसराइल को ऐसा लगता है कि ये ईरान की जो मिलिशियाज हैं ये मेरे लिए ज़्यादा परेशानी क्रिएट कर रहे हैं, जैसे हिजबुल्लाह हो गए, जैसे हुदीस हो गए। तो यूएसए और इसराइल दोनों की फीलिंग सेम है कि ईरान सबसे बड़ा दुश्मन है इन लोगों का और ईरान की जो मिलिशियाज हैं ये सबसे बड़ी दुश्मन है, इसलिए जहां पर इनका हॉटस्पॉट है उस जगह को टारगेट करो। इसीलिए इन्होंने अलेप्पो पर टारगेट किया था, अब दूसरा टारगेट इन्होंने डेमास्कस पर कर दिया है। लेकिन इस टारगेट की सबसे खास बात यह है कि ये अब आपने ईरानियन एम्बेसी के ऊपर अटैक कर दिया है और ये डायरेक्ट एक्ट ऑफ वॉर होता है। आप किसी कंट्री की एम्बेसी पर जब अटैक करते हो और उस कंट्री के ऑफिशियल्स की डेथ हो जाती है, उसमें कहा इसमें यह जा रहा है कि इसमें टोटल ग्यारह लोगों की डेथ हो गई है और इसमें दो जो हैं वो बहुत बड़े कमांडर्स हैं ईरान के पैरामिलिट्री फोर्स के, अभी मैं आगे बताऊंगा। तो उन कमांडर्स की इसमें डेथ हो गई है, तो ये सीधा एक्ट ऑफ वॉर है। अब यहाँ पर इसराइल के किसी भी ऑफिशियल ने इस बात से मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया है। इसराइल के जितने भी ऑफिशियल से बात की गई उन्होंने कहा कि इस पे हमारे कोई कमेंट्स नहीं है, we don't know ये किसने अटैक कंडक्ट करा हुआ है। लेकिन यहाँ पर ईरान के जितने भी ऑफिशियल्स थे जिनसे बात हुई उन्होंने इस चीज़ को क्लियर कर दिया है कि हाँ, ये अटैक इजरायली फोर्सेस ने करी है, ये एयर स्ट्राइक इसराइल ने करी है और इसमें यूएस का भी हाथ है। उन्होंने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा क्लियर कर दिया है। अब खास बात इसमें यह है ना कि ये जितने भी लोग मारे गए हैं, जितने भी ग्यारह लोग मारे गए हैं, उसमें से आठ जो थे वो ईरानियन ऑफिशियल्स थे, ये सारे ईरानियन ऑफिशियल्स थे, दो इसमें से सीरियन ऑफिशियल्स थे और एक इसमें लेबनीज ऑफिशियल था। टोटल इसमें जो ग्यारह लोग मरे हैं इसमें से एक भी सिविलियन नहीं था। तो ये सारे जो हैं जिनकी भी डेथ हुई है ये सारे ऑफिशियल्स थे। और ज़्यादा आपको शॉकिंग खबर ये है कि ये जो आठ लोग मरे हैं इनमें से दो जो थे वो आईआरजीसी यानी कि ईरान रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स, ये बहुत बड़ी पैरामिलिट्री, आप समझ लो मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी पैरामिलिट्री फोर्स है जो कि ईरान की रिकॉग्नाइज्ड पैरामिलिट्री फोर्स है और इसका जो गठन है वो 1979 में किया गया था। 1979 में जो ईरान का रिवॉल्यूशन हुआ था जहां से एक लेफ्ट की सरकार को हटाया गया था और एक इस्लामिस्ट गवर्नमेंट बैठाई गई थी ईरान के अंदर में, तो उसके बाद ये आईआरजीसी का फॉर्मेशन किया गया था। और इस आईआरजीसी को लोग मतलब पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर में ही नहीं, पूरी दुनिया में जितनी भी इस्लामिस्ट कंट्रीज़ हैं जहाँ पर मुस्लिम्स की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, वो आईआरजीसी को रिकॉग्नाइज करते हैं। वो मानते हैं कि ये इस्लाम की फ़ौज है, इसको मतलब उस तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है कि ये इस्लाम की फ़ौज है। और जहाँ जहाँ पर इस्लाम को टारगेट किया जा रहा है, जहाँ पर इस्लाम के साथ कुछ गलत हो रहा है, वहाँ पर आईआरजीसी अपना सपोर्ट देती है। तो इसीलिए आप देखोगे कि जितने भी ईरान बैक्ड मिलिशियाज हैं, जैसे हिजबुल्लाह हो गया, हुदीस हो गए, ये हमास वाले हो गए, जितने भी हैं, इन सबको जो है ये आईआरजीसी सपोर्ट करने जाती है। और यहीं से आईआरजीसी जो है इसीलिए इतनी बड़ी मात्रा में आईआरजीसी के कमांडर जो हैं वो सीरिया में मौजूद हैं, बिकॉज वो सीरिया के मिलिशिया, कई सारे मिलिशियाज को सपोर्ट कर रहे हैं, वो हिजबुल्लाह को भी सपोर्ट कर रहे हैं। और आज जो एयर स्ट्राइक हुई है उसमें इसी आईआरजीसी के दो बहुत बड़े कमांडर्स की डेथ हो गई है, ऐसा क्लियर किया है ईरानियन ऑफिशियल्स ने, जिनसे बात की गई, जो ईरान के एम्बेसडर थे सीरिया के अंदर में हुसैनी अकबरी, उन्होंने खुद क्लियर किया है कि दो बड़े कमांडर्स की हमारे डेथ हुई है। लेकिन उन्होंने ये बताया कि ग्यारह लोगों की इसमें टोटल डेथ नहीं हुई, इसमें टोटल पाँच लोगों की डेथ हुई है, जिसमें से दो आईआरजीसी के बड़े कमांडर थे। लेकिन उन्होंने कहा है कि जो डेथ हुई है इसमें सीधा सीधा जो एयर स्ट्राइक करी गई है ये करी गई है F thirty five fighter jets द्वारा। अब पूरी दुनिया के अंदर में F thirty five fighter jets सिर्फ बीस कंट्रीज के पास हैं और इन बीस कंट्रीज में से एक इसराइल भी है। और इसराइल की माने तो इसराइल खुद इस बात को मानता है। इसराइल ने दो हज़ार सोलह के अंदर में खुद यूएस से F thirty five fighter jets को लिया था और एफ थर्टी फाइव ए जो है वो F thirty five fighter jets का ही एक और वेरिएंट है, उसको खरीदा था। और दो हज़ार सत्रह के अंदर में इसराइल ने खुद ही इस बात को डिक्लेयर भी किया था कि हाँ, हमारी फ्लीट के अंदर में F thirty five A fighter jets मौजूद हैं। अब जब एफ थर्टी फाइव को स्पॉट कर लिया गया है तो ये क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है, भले इजरायली ऑफिशियल्स माने या ना माने कि ये अटैक इसराइल ने ही कंडक्ट किया है। नाउ खास बात इस अटैक की ये है कि अब ये डायरेक्ट एक्ट ऑफ वॉर है ईरान के ऊपर, और अब ईरान के पास भी एक बहाना होगा इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट के अंदर में। पहले से ईरान ट्राई कर रहा है कि वो इस्लाम की आवाज़ बने, वो ऐसा पोर्ट्रे करे कि वो इस्लाम की आवाज़ है मिडिल ईस्ट के अंदर में, सऊदी वाउदी जो कंट्रीज़ हैं ये तो यूएस के अलाइज हैं और ये कुछ नहीं करते इस्ला, इस्लाम के लिए। तो ईरान खुद को प्रूव करने की बहुत कोशिश करता है, हमेशा से करता आया कि हम सबसे बड़ा इस्लामिक नेशन मैं हूँ और मैं ही इस्लाम को पूरी दुनिया में बचा सकता हूँ। अब जब ये कंडक्ट, ये एयर स्ट्राइक कर दी है इसराइल ने और उसके दो कमांडर्स मारे गए जो कि डायरेक्ट एक्ट ऑफ वॉर होता है, तो ईरान के पास एक बहाना है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में डायरेक्टली इन्वॉल्व होने का। और इफ़ ईरान इन्वॉल्व हो जाता है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट के अंदर में, तो ये छोटा सा जो हमें वॉर दिख रहा था ना इसराइल और गाज़ा का, ये बहुत बढ़ जाएगा और ये पूरे मिडिल ईस्ट में एक बहुत बड़ा केओस ला देगा, पूरे वर्ल्ड ट्रेड के अंदर में एक बहुत बड़ा केओस ला देगा, क्योंकि आपको पता है ट्रेड रूट तो वही है, रेड सी से होकर ही सुएज कनाल से जाना है। अदरवाइज ये बहुत बड़ा एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो जाएगी वर्ल्ड ट्रेड के लिए भी, वर्ल्ड इकॉनमी के लिए भी और हर चीज़ के लिए, अगर मिडिल ईस्ट में केओस आता है तो। नाउ सबसे खास बात इस पूरे अटैक की ये है, और इसलिए भी कहा जा रहा है कि और ज़्यादा एस्केलेट होगा, क्योंकि जो ये अटैक किया गया, देखो एक पूरा ग्राउंड था, वहाँ पर दो बिल्डिंग्स हैं, एक ईरानियन एम्बेसी जस्ट उसके बगल में एक और बिल्डिंग थी। तो ये अटैक जो है वो दूसरी वाली बिल्डिंग पर किया गया था, आसपास थी, तो पता था कि ईरानियन एम्बेसी को भी बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, कई लोग की इसमें डेथ जाएगी, जान जाएगी।
तो जो दूसरी वाली बिल्डिंग थी उस पर बहुत बड़ा पोस्टर था ईरान के कासिम सोलेमानी का। अब कासिम सोलेमानी आप समझ लो, जो मैंने आपको आईआरजीसी बताया था, कासिम सोलेमानी उसके एकदम पोस्टर मैन थे आईआरजीसी के, और उस बिल्डिंग पर अटैक किया गया है। तो ये एक सिग्नेटरी अटैक मैं इसीलिए कह रहा हूँ, ये एक मैसेज दिया गया है कि इस्लाम की जो फौज है उसको हम कुछ नहीं समझते, ऐसा करके कासिम सोलेमानी की जो इमेज जो बनाई गई थी। जैसे आपने देखा था कि वर्ल्ड वॉर टू में स्टालिनग्राड पर जो अटैक किया था हिटलर ने, वो Stalingrad, the name Stalin matters to him, तो इसलिए उसने स्टालिनग्राड पर अटैक कर दिया था। सेम वही चीज़ इसराइल ने करने की कोशिश की है, उसने कासिम सोलेमानी की जो फोटो बनी हुई थी उस बिल्डिंग पर अटैक किया है दिखाने के लिए कि हम किसी को कुछ भी नहीं समझते इस पूरे अटैक के अंदर में। और इसीलिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा आगे जा करके बढ़ सकती है और बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट कर सकती है पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर में। अब जैसे ये सारे अटैक वगैरह हुए, उसके जस्ट बाद जितने भी वहाँ पर ईरानियन लोग मौजूद थे, जितने भी सीरियन लोग मौजूद थे, सारे प्रोटेस्ट करने पर आ गए और यूएस के फ्लैग और इसराइल के फ्लैग को जलाने लग गए यूएस के एम्बेसी के सामने खड़े होकर के। तो एक तरीके से कहा यह जा रहा है कि ये मामला ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। लेट्स सी इसमें नेक्स्ट स्टेप ईरान का क्या होता है, ईरान इसमें क्या करता है, समझदारी से सूझबूझ से काम करता है, बैठ करके कुछ इस मामले को सुलटाने की कोशिश करता है या वो भी एयर स्ट्राइक करना शुरू करता है। लेट्स सी, ये देखने वाली बात है। और बहुत जल्दी इसके पीछे जो है एक आपको रिवेंज दिखाई देगा, क्योंकि पाकिस्तान वाला जब इशू हुआ था तब भी ईरान ने एज रिवेंज वहाँ पर अटैक कर दिया था, वहाँ पर अपनी एयर स्ट्राइक्स करी थी और उसको पूरा डिक्लेयर भी किया था कि हाँ ईरान के मिलिट्री ने ये पूरी एयर स्ट्राइक्स कंडक्ट की हैं। तो इस बार भी देखते हैं क्या होता है। तो I hope आपको ये पूरा मामला समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.